नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रंजीत और स्वागत है आप सभी का RKJ civil pathshala YouTube channel पर। दोस्तों, आज के the hindu newspaper का हम एनालिसिस करने वाले हैं। तो दो बड़े-बड़े आर्टिकल आज हम कवर करने वाले हैं। पहले नंबर का जो आर्टिकल डिस्कस करेंगे दोस्तों, ये भारत की फॉरेन पॉलिसी को बताता है। पार्टिकुलरली नेहरू के समय से लेकर के आज के टाइम पीरियड तक, ठीक है, बीजेपी के एरा तक पिछला 10 साल जो बीता है उस समय में भारत की फॉरेन पॉलिसी में किस प्रकार के चेंजेस आए हैं। स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी, किसी भी फॉरेन की पॉलिसी में स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी का क्या महत्व होता है, इसका कहना चाहिए किसी देश को क्या-क्या फायदा हो सकता है, इसके ऊपर यहाँ पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो भारत आज के समय में ऐसा, ऐसी कंडीशन में है कि ना तो वो अमेरिका की पूरी तरह से सुनता है, ना तो वो पूरी तरह से रसिया की तरफ ही चला गया। आज भी दो जो है भारत स्वतंत्र तरीके से अपनी फॉरेन पॉलिसी का निर्वाह कर रहा है। इसके बाद सेकंड वाला जो आर्टिकल हम देखने वाले हैं दोस्तों, ये वाला आर्टिकल हमारे एनवायरनमेंट एंड क्लाइमेट चेंज से जुड़ा हुआ है। आज के समय में सबसे महत्वपूर्ण जो कदम है क्लाइमेट चेंज से यदि हमें लड़ाई लड़ना है तो वो है हमारे फॉरेस्ट, ठीक है। ऑलरेडी से जो हमारे पास फॉरेस्ट अवेलेबल है उसको काटने से आपको रोकना है, पहला कदम तो ये है। दूसरे नंबर की बात ये है, हम जो प्लांटेशन कर रहे हैं उसमें भी हमको ये ध्यान देना है कि भाई इससे कितना फायदा होगा और कितना नुकसान हो सकता है। प्लांटेशन के जो स्कीम चलाए जा रहे हैं भारत सरकार की तरफ से, कौन-कौन से प्रोग्राम चलाए गए हैं, पूरे वर्ल्ड लेवल पर कौन-कौन से ऐसी स्कीम्स आई हैं प्लांटेशन को सपोर्ट करती हैं। सबसे महत्वपूर्ण चर्चा यहाँ पर जो होगी वो ये है कि प्लांटेशन से हमेशा फायदा नहीं होता है। आप प्लांटेशन कैसे कर रहे हैं, किस प्रकार के पेड़ लगा रहे हैं, इस पर निर्भर करता है कि आने वाले समय में प्लांटेशन का कितना ज़्यादा फायदा पहुंचने वाला है।
तो शुरुआत करते हैं दोस्तों इस आर्टिकल की जो कि भारत की फॉरेन पॉलिसी को बताता है। Strategic autonomy of foreign policy of India की यहाँ पर हम चर्चा करने वाले हैं। 250 शब्दों में जो हमको आंसर राइटिंग करना है उसकी लाइनें कुछ इस प्रकार से होने वाली हैं कि भाई जो इंडिया के पार्टनर्स हैं, ठीक है, इंडिया के जो साझेदार हैं, जैसे कि हम वेस्ट एशिया की, वेस्ट की बात करें, यूरोपियन कंट्रीज़ की बात करें, कि नई दिल्ली आखिर चाहता क्या है। नई दिल्ली चाहता है इंटरनेशनल जो सिस्टम है, international system to be more representative in line with geopolitical realities. अभी हाल फिलहाल में जो भी जियोपॉलिटिक्स चल रही है उसमें इंडिया चाहता है कि भाई जो इंटरनेशनल सिस्टम है और भी ज़्यादा ये रिप्रेजेंटेटिव रहे। रिप्रेजेंटेटिव रहे इसका मतलब ये हो गया है कि पूरी दुनिया में कोई एक देश अपना दबदबा बना करके ना चले, ठीक है। यदि कोई देश अकेला दबदबा बनाता है तो पूरी दुनिया के देशों को दबाना चालू कर देता है। कहीं किसी के ऊपर सैंक्शन लगाएगा, कहीं बोलेगा ऐसा मत करो, किसी को बोलेगा वैसा मत करो, आप हमारे दुश्मनों के साथ में ट्रेड मत करो। इस प्रकार से फिर वो दबदबा बनाना चालू कर देता है। इसलिए भारत चाहता है कि भाई जो वर्ल्ड का जियोपॉलिटिक्स जो चल रहा है वर्तमान हिसाब से, उसमें परिवर्तन आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो पश्चिम में भारत के साझेदारों को ये समझना होगा कि नई दिल्ली चाहता है कि अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली भू राजनैतिक वास्तविकताओं के अनुरूप अधिक प्रतिनिधित्वपूर्ण हो। इसमें हमको 250 शब्दों में आंसर राइटिंग करना है। अभी हाल फिलहाल में देखा जाए तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा रसिया की यात्रा करी गई थी, ठीक है। अब ये जो रसिया की यात्रा करी गई है ना, एक ऐसे समय में करी गई है जबकि यूक्रेन के साथ में युद्ध चल रहा है रसिया का, और अमेरिका इससे बिल्कुल भी खुश नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो वहाँ पर विजिट करने गए हैं, उन्होंने प्रयास भी किया था कि कैसे न कैसे करके इस विजिट को रोका जाए। इससे ये पता चलता है कि भारत अपनी जो फॉरेन पॉलिसी है उसमें काफ़ी स्वतंत्र है। फॉरेन पॉलिसी में हमारी स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी है। तो 11 जुलाई 2024 को रूस द्वारा 24 फरवरी 2022 को यूक्रेन पर आक्रमण करने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मास्को की ये पहली यात्रा समाप्त हो चुकी है। वेस्टर्न कंट्रीज, अमेरिकन कंट्रीज आप देखेंगे यूक्रेन का फुल सपोर्ट कर रहे हैं, रसिया के ऊपर ज़बरदस्त सैंक्शन लगा रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी हमको पता है हम रसिया हमारा कितना पुराना पार्टनर है, इसलिए भारत हमेशा से उसके साथ में हाथ मिला करके चल रहा है। ये भी ध्यान देता है कि अमेरिका जैसे जो कंट्रीज़ हैं उनसे भी अपना दूसरा हाथ पकड़े हुए रहना चाहिए। अभी हाल फिलहाल में जैसे कि एरिक गारसेटी की बात करें, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका के राजदूत हैं, इनकी तरफ से भी कुछ-कुछ इसी प्रकार की बातें कही गई थी। क्या बातें कही गई थी आप देख सकते हैं। इन्होंने बोला था कि देखिए अभी जो हाल फिलहाल में संघर्ष चल रहा है, ऐसे टाइम में स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी जैसी कोई चीज़ ही नहीं होती है। संकट के समय में हमें एक दूसरे को जानने की ज़रूरत होती है। एरिक गारसेटी ने ऐसा बोला था। जो बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने भी चिंता जाहिर करी थी इस विजिट को लेकर के, ठीक है। तो हमने उन चिंताओं को निजी तौर पर सीधे भारत सरकार के समक्ष व्यक्त किया है और ऐसा करना हम कंटिन्यू भी रखेंगे।
उनका कहना है कि देखिए, आप यदि लॉन्ग टाइम के लिए एकदम परमानेंट विश्वसनीय साझेदार के रूप में रसिया की तरफ दांव लगा रहे हो ना, तो ये अच्छी बात नहीं है। रूस किसी भी दिन भारत की बजाय चीन का पक्ष लेगा, ऐसा अमेरिका का कहना है। ठीक है, इसका मतलब ये है कि चाइना और रसिया की जो रिलेशनशिप है ना, चाइना और रसिया के बीच जो रिलेशन है वो और भी ज़्यादा क्लोज होते जा रहे हैं, इसलिए अमेरिका की तरफ से ऐसा बोला गया था। तो अब दुनिया तो ये चाह रही थी, वेस्टर्न कंट्रीज ये चाह रहे थे कि भारत अपनी जो यात्रा है ना कि भाई उसको पोस्टपोन कर दे मॉस्को विजिट को। यहाँ पर भी कुछ ऐसी प्रकार की report आई थी यूएस मीडिया से, जैसे कि जो यूएस ऑफिशियल्स हैं उन्होंने नई दिल्ली को कहा था कि आप मिस्टर मोदी की जो मॉस्को विजिट है उसको क्या कर दीजिए, पोस्टपोन कर दीजिए, क्योंकि जो नाटो का समिट है 9 जुलाई से कहना चाहिए चालू होने वाला है, लेकिन इंडिया ने डिसाइड किया था कि हम आगे बढ़ेंगे, which disturb the Biden administration. और इस चीज़ ने बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन, बाइडन प्रशासन को क्या कर दिया था, डिस्टर्ब कर दिया था। तो यहाँ से एक चीज़ हमें पता चलता है कि भाई भारत जो है स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी को कहीं ज़्यादा महत्व देता है। आगे चर्चा करी जाती है कि भाई ये जो स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप है इंडिया एंड यूएस के बीच में किस प्रकार से रही है। नॉर्मली हम देखते हैं कि स्टीडी एंड कुछ कुछ स्ट्रेस पॉइंट ऐसे हैं हाल फिलहाल में रिलेशनशिप में हमको दिखाई दिए हैं। Of these the most consequential was India's refusal to western line vis a vis Russia on the Ukraine war. पहली बार थोड़ा सा विरोधाभास यहाँ पर हुआ कि सब लोग रसिया की आलोचना कर रहे थे, इंडिया ने आलोचना करने से मना कर दिया और वहाँ पर उपस्थित ही नहीं हुआ था यूनाइटेड नेशंस में। इंडिया ने मेंटेन करके रखा था अपनी स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप मास्को के साथ में। वहीं यूएस और इसके जो एलाइज हैं उन्होंने इम्पोज किया था इकोनॉमिक सैंक्शन रसिया के ऊपर एंड सप्लाई किया था इन लोगों ने वीपन्स, जिसकी कीमत बिलियंस ऑफ डॉलर होगी, ताकि रसिया को कमज़ोर किया जा सके। ठीक है, इतने समय तक यदि यूक्रेन जैसी कंट्रीज लड़ाई लड़ पा रही है तो इसके पीछे रीज़न क्या है? ये लोग कंधे में हथियार रखे खुद गोली चला रहे हैं, आप ये बोल सकते हैं। आगे बोला जाता है कि इंडिया ने मॉस्को के साथ में बेहतरीन पार्टनरशिप जारी रखी है, जैसे कि किस किस प्रकार की पार्टनरशिप रही है ये पॉइंट यहाँ पर आप देख सकते हैं। जैसे कि एनर्जी का कोऑपरेशन मेंटेन करके रखे हैं, मतलब ये है कि रसिया के ऊपर तो आपने सैंक्शन लगा दिए हैं तो बेचारा वो तेल कहाँ बेचेगा। इंडिया ने बोला नहीं हम खरीदेंगे, आप हमको थोड़ा सा सस्ते रेट में दीजिए। दूसरे नंबर की बात यह है इंटरनेशनल फोरा की तरफ से दबाव डाला गया कि आप मास्को की आलोचना करिए, इससे हमने, इसको हमने मना कर दिया। It called for war to an end. Bharat ने क्या बोला, युद्ध ही खत्म करो ना, आप क्यों बढ़ावा दे रहे हैं युद्ध को, युद्ध रोकिए आप। साथ ही साथ भारत हमेशा से ही जो टेरिटोरियल सोवरनिटी एंड इंटीग्रिटी है ऑल कंट्रीज़ की, उसको हमेशा सम्मान देता। भारत का कहना है कि भाई आपकी ज़मीन है, आपका उस पर पूरा पूरा अधिकार है, कोई देश ये नहीं कह सकता कि एक इंच भी ज़मीन उसकी है या फिर डरा धमका के कोई ज़मीन ले लेगा। तो भारत हमेशा से ही जो टेरिटोरियल इंटीग्रिटी है, है ना, इस सबको हमेशा से ही सपोर्ट करते रहा है। अब वेस्टर्न कंट्रीज इंडिया के बारे में क्या सोचते हैं, इंडिया के बारे देखिए, इंडिया हमेशा से जो है न्यूट्रल पोजीशन में रहा है, लेकिन जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, इसको एज ए इकोनॉमिक सपोर्ट के तौर पर देखते हैं रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के वार के लिए। उनका कहना है कि हम सैंक्शन लगा रहे हैं और आप रशिया की इकोनॉमी को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। इसी के चलते चलते जो इंडिया यूएस पार्टनरशिप है ना, वो प्रभावित हुई है। एंड पिछले दो से ढाई साल के बीच में यदि हम देखें तो ये जो रिलेशनशिप है, पार्टनरशिप है, और भी ज़्यादा कहना चाहिए इसमें हमें गैप देखने को मिला है। अम्बेसडर गार्टिस का कमेंट यदि हम देखें, गारसेटीस का कमेंट देखें, that strategic autonomy is meaningless during the time of crisis goes against the very premises of strategic autonomy. तो जो बात अमेरिका की तरफ से बोली गई है ना, वो तो यहाँ पर हमको विरुद्ध में दिखाई देती है, स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी के बिल्कुल विरुद्ध में दिखाई देती है। वहीं यदि हम स्ट्रेटजिक स्वायत्तता की बात करें तो देखिए, स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी का मतलब ये है देश निर्णय लेने में सक्षम है, ऐसा निर्णय जो कि उसके राष्ट्रीय हितों की सर्वोत्तम पूर्ति कर सके, भले ही अन्य पक्षों की ओर से उन पर कितना भी दबाव क्यों ना हो, कोई कितना भी दबाव डाले, हमारे देश के लिए जो ठीक है हम वही करेंगे। इसको हम बोलते हैं स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी। इसमें दो प्रकार के एलिमेंट रहते हैं इस कॉन्सेप्ट में। पहले नंबर की बात तो ये है कि कोई भी देश कैपेबल रहना चाहिए डिसीजन टेकिंग के लिए दैट सर्व इट्स इंटरेस्ट। पहली बात तो ये है हमारे देश के लिए कौन-कौन सी चीज़ें अच्छी हैं, इस चीज़ के लिए मैं डिसीजन ले सकूँ, पहली बात तो ये होती है। सेकंड नंबर की बात ये है देश के पास में ये इच्छा भी होना चाहिए, उसके पास में रिसोर्सेज भी होना चाहिए to take those decision even in the face of high pressure. मेरे पास में रुपए पैसा है, मेरे पास में संसाधन है, कोई मेरे ऊपर कितने भी दबाव डालेगा मैं बिल्कुल भी उसकी बात नहीं मानने वाला हूँ। तो दो चीज़, क्या चीज़, इच्छा और रिसोर्सेज होना ज़रूरी है।
तो इसका मतलब ये हो गया है कि if India is not able to take autonomous foreign policy decision during the time of conflict and crisis moment, as Mr. Garcetti said, it is not exercising its strategic autonomy. अब इंडिया यदि ऑटोनोमस फॉरेन पॉलिसी डिसीजन नहीं ले पा रहा है कॉन्फ्लिक्ट के समय में, क्राइसिस के मूवमेंट में, क्योंकि गारसेटी ने कहा था कि ये अपनी स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी का प्रयोग ही नहीं कर रहा है। तो जो जितनी भी गवर्नमेंट रही है ना, जब से भारत आज़ाद हुआ है, उन्होंने फॉलो किया है स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी का इन वन फॉर्म और अदर। अलग अलग तरीका हो सकता है, लेकिन सभी ने स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी के ऊपर फोकस किया है। जैसे कि नॉन अलाइनमेंट के बारे में आपने सुना होगा, मल्टी अलाइनमेंट के बारे में सुना होगा, मल्टी डायरेक्शनल फॉरेन पॉलिसी या फिर स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी। ठीक है, नाम अलग अलग है लेकिन है चीज़ एक ही। शुरुआती तौर पर भारत की जो पॉलिसी रही थी, ठीक है, वो किस प्रकार से रही थी आप समझने की कोशिश करिए। बहुत ज़्यादा हम एकदम आइडियल बातें करते थे जिनको हम कहना चाहिए फुलफिल भी नहीं कर पाएंगे। तो इस प्रकार से यदि हम कन्वेंशनल अंडरस्टैंडिंग देखते हैं इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में, हम यदि शुरू की बात करें तो वो बहुत ज़्यादा आइडियलिस्टिक थी, इसलिए जो है इनिशियल ईयर्स में, ठीक है, जो पावर पॉलिटिक्स है हम इसको करंट पॉलिटिक्स को भी नहीं समझ पाते थे। लेकिन जो नॉन अलाइनमेंट है एंड एशियल सोलिडारिटी की बात करें, इसकी कल्पना करी गई थी प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू के द्वारा एंड ठीक है अदर्स के द्वारा। यही सब ने हेल्प किया था एक न्यूली डिकोलोनाइज्ड रिपब्लिक को that was born into a bipolar order, जो कि बाइपोलर ऑर्डर में जिस देश का जन्म हुआ। शुरू शुरू में देखा जाए तो इंडिया ने किस चीज़ के ऊपर फोकस किया था, कुल मिलाकर के कहना चाहिए दूरी बना करके रखा, बराबर दूरी बना करके रखा, अमेरिका से भी साथ ही साथ रसिया से भी। पूंजीवादी और साम्यवादी दोनों को कुल मिलाकर के देखा जाए भारत ने सपोर्ट किया था। लेकिन after the US form a new treaty alliance in Asia, Asia में अमेरिका ने नला नया नया अलायंस बनाना चालू कर दिया, नया नया संधि गठबंधन बनाना। जैसे कि आप बात कर लें, पाकिस्तान एक मेंबर बना था किसका, South East Asia Treaty Organisation का, जिसको सीटो बोलते हैं, and Central Treaty Organisation CENTO. And China और भी ज़्यादा क्लोज आ गया था अमेरिका के। कब? जब सोवियत यूनियन टूट गया था। तो सबको लगा कि अब दुनिया में तो एक ही पावर बची है, कौन बचा है? अमेरिका, तो उसी की तरफ जाते हैं। लेकिन अमे रसिया का साथ हमेशा दिया और रसिया ने हमारा साथ हमेशा ही दिया, ठीक है। इसीलिए आप देखेंगे
Without forfeiting its strategic autonomy हमने मॉस्को को सपोर्ट किया था। And when Soviet Union and the communist bloc collapsed by उन्नीस सौ इक्यानवे, सोवियत यूनियन जब ढहा था ना उन्नीस सौ इक्यानवे में, इसके बाद इंडिया ने थोड़ा सा परिवर्तन किया था। अब हम ग्लोबल इकोनॉमी की तरफ जा रहे हैं एंड स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप बनाने लगे थे वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ में भी। अब ग्रेट पावर राइवलरी का आज के समय में टाइम पीरियड चल रहा है। वहीं यदि हम बात करें इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो ग्लोबल ऑर्डर है फिर से चेंज हो रहा है। जैसे कि यूएस अभी भी वर्ल्ड का मोस्ट पावरफुल कंट्री है, चाइना ऑलरेडी से वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन गया है and is rising as a strong competitor to America's global primacy. आज के समय में बहुत तगड़ा कंपटीशन दिया जा रहा है किसके द्वारा? चाइना के द्वारा। इतना बड़ा कहना चाहिए कॉम्पिटिटर बन गया है आज के समय में चाइना कि अमेरिका को आने वाले समय में चाइना पछाड़ देगा। रसिया भी अपने आप में कहना चाहिए जो ग्लोबल वेस्टर्न सिक्योरिटी आर्किटेक्चर है यूरोप में, उसको चेंज करने का काम कर रहा है, क्योंकि अभी रसिया ने जब उसके ऊपर युद्ध किया ना तो इधर इनकी जेब खाली होना चालू हो गई है। वहीं यदि हम वेस्ट एशिया की बात करें तो जो इजराइल का युद्ध चल रहा है, एक अमेरिकन एलाई की बात करें एंड ईरान, एक close Russian strategic partner is heating up. तो रसिया और ईरान के बीच में पार्टनरशिप तेज़ी के साथ में पनप रही है, ऐसा यहाँ पर बताया जाता है। आगे यदि हम बात करें इस प्रकार से यदि दुनिया चेंज हो रही है, वर्ल्ड ऑर्डर चेंज हो रहा है, तो ऐसे समय में भारत क्या कर रहा है? तो भारत हमेशा से ही फोकस किया है कि भाई बैलेंस स्थापित करें हम ग्रेट पावर्स के बीच में, ठीक है। हम किसी भी अलायंस सिस्टम को ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं and for this maintaining its strategic autonomy और एसेंशियल। इसी मामले में तो हमारी जो स्ट्रेटजिक ऑटोनॉमी है ना, हम किसी के दबाव में आकर काम नहीं करेंगे, ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। रशिया के साथ में रिलेशनशिप हमारे कैसे रहे, जैसे कि एनर्जी के साथ में हमारे जो टाइस रही हैं रशिया के साथ में, लार्जली अपॉर्चुनिस्टिक है एंड चीप प्राइस, सस्ते रेट में हमें क्रूड ऑयल मिल जा रहा है रसिया से, और रसिया को भी बेचना ही है क्योंकि सैंक्शन लगा दिया है अमेरिका ने। जैसे कि इंडिया के क्रूड इंपोर्ट की बात करें रसिया से, तो ये तेज़ी के साथ में बढ़ रहा है। 2.4 बिलियन डॉलर हुआ करता था 21-22 में, ये बढ़ कर के कितना हो गया, 46.5 बिलियन डॉलर हो गया है 2023-24 में। कितनी बड़ा उछाल देखने को मिला है आप सोचिए, दो ढाई से सीधे 50 हो गया है। डिफेंस इंपोर्ट की भी यदि हम बात करें तो इंडिया का लगभग 50% जो डिफेंस इंपोर्ट है कहाँ से आ रहा है? रसिया से ही आ रहा है 40%। एंड छियासी percent of the Indian military equipment is of Russian origin. हमारा छियासी परसेंट ज़्यादातर जो हथियार है कहाँ पर बना है? रसिया में ही बना है। लेकिन दिक्कत वाली बात ये हो गई है कि रसिया और चाइना के बीच जो रिलेशनशिप है ना, वो तगड़ी होते जा रही है और ये चीज़ भारत के लिए एक चिंता का विषय है। लेकिन साथ ही साथ ये एक अपॉर्चुनिटी है कि हम जो है रिकास्ट करें इंडिया रशियन पार्टनरशिप को, ताकि और भी ज़्यादा इक्वल बायलैटरल पार्टनरशिप हमारी बढ़ती जाए। ठीक है, यदि हम कोल्ड वार के टाइम पीरियड की बात करें, it was heavily lopsided where both side would be mindful of each other sensitive. India कभी भी ये नहीं चाहता है कि जो रसिया है वेस्ट से एकदम कट ही जाए। हम ये भी नहीं चाहते हैं तो कि भाई कंट्री एकदम ही चाइनीज़ का प्रभाव हो जाए रसिया के ऊपर, इसीलिए तो यहाँ पर हमको बैलेंस स्थापित करने की ज़रूरत है। अब यदि भारत किसी अलायंस में शामिल भी होता है ना, तो उस अलायंस में यदि आप कुछ छेड़छाड़ करेंगे भी ना तो चुपचाप रहेगा भारत, वो ज़्यादा कुछ बोलने वाला नहीं। जैसे कि हाल फिलहाल में जर्मनी ने किया था नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन के मामले में। तो अब हम बात करते हैं कि भाई वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं एंड जो यूएस है उसको ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि इंडिया की जो फॉरेन पॉलिसी है भाई वो ये तो नहीं है कि हम किसी को दबा रहे हैं। आपको ये समझना है कि भारत हमेशा से ही मल्टीपोलर ग्लोबल ऑर्डर को चाहता है and that is because it want to international system to be more representative. International जो सिस्टम चल रहा है वो और भी ज़्यादा से ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव रहे। एंड जो वर्ल्ड है ऑलरेडी से मल्टीपोलर है, आप चाहे वो इकोनॉमिकली बोलें चाहे वो किसी भी रूप में, लेकिन similar transition has not been taken place in its power dynamic. India want to improve the system where its voice. तो भारत हमेशा से ही इस मामले में कहना चाहिए सपोर्ट करते रहा है और ना ही ये अमेरिका के साथ में इसकी कोई दुश्मनी है। इसके बाद ये वाला जो आर्टिकल यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, ये हमारे भारत के वर्ल्ड के पूरे पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए, साथ ही साथ क्लाइमेट चेंज से कैसे करके पूरी दुनिया लड़ाई लड़ सकती है, इसके ऊपर ये आर्टिकल लिखा गया है।
प्लांटिंग स्कीम जो चलाई जा रही हैं, इनमें कौन-कौन सी कमियाँ हैं, सबसे पहले तो हमें इसके ऊपर फोकस करना है। देखिए, आज के समय में क्लाइमेट चेंज से लड़ाई लड़ना है तो पेड़ पौधे बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। पेड़ एक तो हमें काटने से बचाना सबसे पहली बात। दूसरे नंबर की बात यह है, यदि हम पेड़ लगा भी रहे हैं तो हमें समझना होगा कि भाई ये जो पेड़ पौधे हैं, ऐसा ना हो कि जहाँ जो लोकल चीज़ें उगने वाली थी उनको दबाना चालू कर दें। मतलब हमारी जो प्लांटेशन की स्कीम है ना, उसमें हमें सुधार करने की ज़रूरत है। 250 शब्दों में जो हमको आंसर राइटिंग करना है उसकी लाइनें कुछ इस प्रकार से होने वाली हैं। जैसे कि यदि हमें टैकल करना है बहुत सारी समस्याओं को, ठीक है, तो इसके लिए एडिक्वेट फाइनेंसेस की ज़रूरत है। दूसरी नंबर की बात है एक्टिव कम्युनिटी पार्टिसिपेशन होना चाहिए। तीसरे नंबर की बात यह है टेक्निकल कंसिडरेशन की ज़रूरत होना पड़ती है। इन तीनों चीज़ों को प्रायोरिटी हमें देना पड़ेगा। किन किन चीज़ों की? एक तो हमारे पास में पर्याप्त रुपया पैसा हो। दूसरी नंबर की बात यह है लोकल लोगों का पार्टिसिपेशन इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तीसरे नंबर की बात यह है यहाँ पर टेक्निकल कंसिडरेशन का भी ध्यान रखना ज़रूरी हो जाता है। 250 शब्दों में हमको आंसर राइटिंग करना है। आज के समय में आप इस प्रकार की जो पिक्चर है ना ज़रूर देखे होंगे, और ऐसी नहीं, ऐसी बात नहीं है कि सरकार भी इस मामले में आज के समय में ऐसी हो गई है कि पर्यावरण क्लियरेंस के लिए जो टाइम लगता था ना, बहुत ज़्यादा ज़्यादा टाइम लगता था, उसको अब उसने और भी आसान कर दी है। कोई भी प्रोजेक्ट को अब थोड़ी आसानी से कहना चाहिए चालू किया जा सकता है, पार्टिकुलरली यदि वो प्रोजेक्ट कहीं फॉरेन वाले एरिया से जा रहा है। अंडमान निकोबार में आप कहना चाहिए डेवलपमेंट का काम करना चाहते हैं तो उससे वहाँ की जो लोकल कम्युनिटी है, वहाँ के पेड़ पौधे हैं, उनको कितना ज़्यादा नुकसान पहुँचेगा, ये चीज़ सरकार भी अच्छी तरह से समझती है। अभी दिल्ली की बात करें, चाहे वो मुंबई की बात करें, जहाँ पर सरकारों ने ऑर्डर किए दिए हैं कि यहाँ से हम हाईवे बनाने वाले हैं, ठीक है, या फिर वहाँ पर कहीं कोई लॉज खोल लेगा, कहीं कोई होटल खोल लेगा, इस प्रकार के काम हम देखते आए हैं प्रायः। तो आज के समय में फॉरेस्ट लैंडस्केप एकदम डिग्रेडेड हो जा रहा है, क्योंकि हम फॉरेस्ट रिसोर्सेज का एक्सप्लोइटेशन बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। हम अनकंट्रोल्ड एंड अनसस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को अपना रहे हैं, जिसके चलते चलते हमारे फॉरेस्ट लैंडस्केप का डिग्रेडेशन हो रहा है। वर्ल्ड बैंक ने अंदाज़ा लगाया है कि world has lost about 10 million square kilometre of forest area. 20वीं शताब्दी से ही यदि हम बात करें, जब से चालू हुई है तब से लेकर के आज तक 10 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है फॉरेस्ट का, वो ख़त्म हो चुका है।
अब 2021-2030 की हम बात करें, इसको हम कह रहे हैं डिकेड ऑफ इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। 2021 से 2030 का जो दशक है, 10 साल का जो टाइम पीरियड है, ये टाइम पीरियड माना जा रहा है कि भाई हम थोड़ा सा लोगों को जागरूक करें, दुनिया को जागरूक करें, नेताओं को थोड़ा सा जागरूक करें, इसलिए इसको घोषित किया गया था डिकेड ऑफ इकोसिस्टम रिस्टोरेशन। ये चीज़ घोषित करी गई थी यूनाइटेड नेशंस के द्वारा। एंड बोला जा रहा है कि this is this targeted the restoration of 350 million hectare of degraded land. साथ ही साथ यहाँ पर ये भी बोला गया है कि जो डिग्रेडेड लैंड है, जिनकी कहना चाहिए कटाई हो चुकी है, जो ख़राब लैंड हो चुका है, 300 मिलियन हेक्टेयर को हम फिर से सर्वाइव करेंगे, रिवाइव करेंगे एंड जनरेट करेंगे 9 ट्रिलियन, क्या चीज़ जनरेट करेंगे 9 ट्रिलियन इन इकोसिस्टम सर्विसेज। साथ ही साथ एडिशनल 13 गीगावाट से लेकर के छब्बीस गीगाटन ऑफ, सॉरी, तेरह गीगाटन से 26 गीगाटन ग्रीन हाउस गैसेस जो छोड़ी जा रही है एटमॉस्फेयर में, उसको कहना चाहिए हम रोकेंगे। अब इस प्रकार के कदम यदि उठाए जाते हैं तो इससे कौन-कौन सा फ़ायदा हो सकता है, इसके ऊपर यहाँ पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो देखिए, इसमें इंक्लूड किया जा रहा है बायोलॉजिकल कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन को। इसका मतलब ये है, इस मैकेनिज्म के माध्यम से हम स्टोर करेंगे एंड रिमूव करेंगे CO2 को एटमॉस्फेयर में। CO2 को पेड़ पौधे क्या है, स्टोर करके रखते हैं, एटमॉस्फेयर में रिलीज होने से बचाते हैं, इससे एटमॉस्फेयर हमारा गर्म नहीं होता है। अब इसके लिए मास लेवल पर ट्री प्लांटिंग का काम चल रहा है, ठीक है। ये एक सिल्वर बुलेट की तरह काम करेगा ताकि हम टैकल कर सकें क्लाइमेट चेंज के चैलेंजेस को ग्लोबली। इसके लिए गवर्नमेंट और जो नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन हैं एंड जो इंडिविजुअल लोग हैं काफ़ी आगे आ रहे हैं और कहना चाहिए प्लांटेशन के बहुत सारे ड्राइव्स ये लोग चला रहे हैं। ये जो पेड़ पौधे रहते हैं इकोलॉजिकल बैलेंस को स्थापित करने में मदद करते हैं। इंडियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर के एम मुंशी ने लॉन्च किया था वन महोत्सव, जिसको इंग्लिश में फेस्टिवल ऑफ ट्रीज बोला जाता है, जुलाई 1950 में। तभी से India has been religiously celebrating this programme of tree planting. ये वन महोत्सव स्थापित किया गया था ताकि हम जो है ट्री का प्लांटेशन कर सकें। एनुअली हम इसको सेलिब्रेट करते हैं first week of the July में।
इस प्रकार के जो एफर्ट्स होते हैं, ठीक है, successful not only motivating people, इससे लोग मोटिवेट हो रहे हैं, साथ ही साथ जो टेंजिबल रिजल्ट है जैसे कि फॉरेस्ट एरिया कवर को बढ़ाना, इस प्रकार के रिजल्ट हमको देखने को मिल रहे हैं। बहुत सारे प्रोग्राम ऐसे हैं जैसे कि स्लोगन के माध्यम से लोगों को जागरूक करना, अलग-अलग प्रकार के ड्राइव चलाना and garbage sorry headline grabbing campaign है। इस प्रकार के जो प्रोग्राम होते हैं ट्री प्लांटिंग के, ये बोलो both globally and national level पर चलाए जा रहे हैं। इससे अट्रैक्शन मिलता है मीडिया को, साथ ही साथ लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन के माध्यम से, ताकि वो फुलफिल कर सकें अपने उद्देश्य को। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि पूरी जो दुनिया है इस चीज़ को बढ़ावा देने के लिए कितना आगे आ रही है। अब पूरी देश दुनिया में बहुत सारे स्कीम चलाई जा रही हैं, चाहे वो इंडियन स्टेट जैसे कि वन ट्रिलियन प्रोजेक्ट ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम चला रहा है, great green wall of China है, ten billion tree tsunami Pakistan है, एंड बॉन चैलेंज है जिसके माध्यम से डेढ़ सौ मिलियन हेक्टेयर जो डिग्रेडेड एरिया है, ठीक है, इसको क्या किया जाएगा, रिस्टोर किया जाएगा 2020 तक, एंड 300 मिलियन हेक्टेयर एरिया को हम रिस्टोर करेंगे 2030 तक। बहुत सारे ऐसी ड्राइव हैं जो कि वेलकम करने योग्य हैं। लेकिन स्कीम तो चलाई जा रही हैं, फिर भी इनकी आलोचनाएँ क्यों करी जा रही हैं? क्योंकि इसमें लिमिटेड कम्युनिटी पार्टिसिपेशन है, ठीक है, lack of adequate post planting measures है। आपने पौधे तो लगा दिए लेकिन दोबारा आप झांकने तक नहीं जाते हैं कि वो सूखा है कि मर गया है। साथ ही साथ आप मोनोकल्चर को प्रमोट करते हैं, ठीक है। मोनोकल्चर को प्रमोट करने का आ, मतलब ये है कि भाई आप जो है वैरायटी है ना उसके ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। मोनोकल्चर मतलब एकल फसल उत्पादन। कृषि की एक ऐसी विधि होती है जिसमें एक ही फसल को कई सालों तक एक ही ज़मीन पर उगाया जाता है। इसमें एक खेत में एक तरह की फसल, ठीक है, को एक खास समय पर उगाया जाता है, आमतौर पर पूरे कृषि मौसम में। मोनोकल्चर की कुछ एग्जाम्पल है जैसे कि गेहूँ है, मकई है, सेब के बगीचे हैं। इस प्रकार से ये मोनोकल्चर है। तो मोनोकल्चर को आपको प्रमोट नहीं करना है। इसलिए तो बोलते हैं इस प्रकार के जो इनिशिएटिव अपनाए जा रहे हैं ये उतने ज़्यादा कार्बन सिक्वेंट्रेशन प्रोवाइड नहीं कर रहे हैं, बायोडाइवर्सिटी डेवलपमेंट का काम नहीं हो पा रहा है। इस प्रकार के ड्राइव जो चलाए जा रहे हैं उसमें कुछ कुछ समस्याएँ हैं, जैसे कि एनवायरमेंटलिस्ट एंड साइंटिस्ट लोग बोलते हैं।
इकोलॉजी को आप ध्यान नहीं दे रहे हैं, ठीक है, लोकलिटी को आप ध्यान नहीं दे रहे हैं कि किस एरिया में मुझे पेड़ पौधे लगाने हैं। साथ ही साथ लिटिल इन्वॉल्वमेंट रह रहा है पीपुल्स का वेरियस ट्री प्लांटिंग प्रोग्राम में। ये कुछ मेजर कंसर्न्स हैं वैज्ञानिक लोगों का, पर्यावरणविदों का। एक स्टडी है, ठीक है, जो कि जोसेफ वेल्डमैन के द्वारा कहना चाहिए बताई गई है। इसमें बोला गया है कि एक्सेप्ट फॉर डिफॉरेस्टेड एरियाज, ठीक, tree planting in certain location such as grassland and animal habitat. अब डिफॉरेस्टेड एरिया है मतलब जहाँ पर पेड़ पौधे काटे जा चुके हैं वहाँ पर आप प्लांटेशन कर रहे हैं, ये अच्छी बात है। लेकिन यदि आप ग्रासलैंड में करेंगे, एनिमल हैबिटाट में की बात करें, तो इससे क्या होगा, इससे बाकी के जो प्लांट्स होते हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, एनिमल हैबिटाट प्रभावित होता है, साथ ही साथ जो इकोसिस्टम है वो भी प्रभावित होता है। एंड इससे वाइल्ड फायर की जो इंटेंसिटी है वो बढ़ जाती है एंड ग्लोबल वार्मिंग और भी ज़्यादा बढ़ेगा, कम नहीं होगा। ठीक इसी प्रकार से विलियम बॉर्डन उनके जो कॉलेजियस हैं उनकी स्टडी में बोला था कि इस प्रकार के जो लैंड्स होते हैं, देखिए ये हाईली प्रोडक्टिव एंड बायोडाइवर्स होते हैं, सपोर्ट करते हैं बहुत सारे लाइव स्टॉक एंड पीपल्स को। तो यहाँ पर यदि प्लांटेशन का काम किया जा रहा है तो यहाँ पर भी थोड़ा सा हमें ध्यान देने की ज़रूरत है। प्लांटिंग किया जा रहा है यदि, तो ठीक है, जो मल्टी फ्लेरियस एक्सपेक्टेशन है उसको फुलफिल नहीं किया जा रहा है, इसलिए हमको क्या काम करना है, पोस्ट प्लांटिंग मेजर्स अपनाना है, मॉनिटरिंग करते रहना है ट्री की ग्रोथ को, जो कि ट्री प्लांटिंग ड्राइव्स में बहुत कम ही हमको देखने को मिलता है। And more specifically in those program which are not supported by the government, ज़्यादातर ऐसे प्रोग्राम जो कि सरकार सपोर्ट नहीं कर रही है। इंडिया के चैलेंज की यदि हम बात करें, इंडिया एंड अमेरिका, जैसे कि यूनाइटेड स्टेट के जो प्रेसिडेंट जो बाइडन ने, उन्होंने बोला था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को कि इंडिया केवल एकमात्र जी ट्वेंटी कंट्री है जिसने फुलफिल किया है इसके कमिटमेंट को पेरिस एग्रीमेंट के चलते चलते। अश्विनी चौबे ने बोला था कि इंडिया अचीव, इंडिया ने अचीव कर लिया है एडिशनल कार्बन सिंक एक दशमलव नौ सात billion ton of C O two equivalent का। वहीं इंडिया में लॉस भी बहुत ज़्यादा है, जैसे कि 10 मिलियन हेक्टेयर जो इसका फॉरेस्ट है वो इंक्रोचमेंट, इंक्रोचमेंट में है, मतलब कोई ना कोई यहाँ पर कब्जा कर रहा है। लगभग 27.5 करोड़ जो पीपल हैं वो फॉरेस्ट के ऊपर डायरेक्ट या फिर इनडायरेक्ट तरीके से कहना चाहिए निर्भर हैं।
निर्भर हैं। एंड लगभग 5.7 मिलियन जो हेक्टेयर ऑफ फॉरेस्ट लैंड है ये अभी तक लॉस्ट हो चुका है नॉन फॉरेस्टरी पर्पस से। कैसे खेती किसानी हो रही है, कहीं फैक्ट्री लगा दे रहे हैं, कहीं रेल की पटरी बिछा रहे हैं, कहीं खंबे गड़ाए जा रहे हैं। तो इस प्रकार से ये बहुत बड़ा चैलेंज है। यदि भारत चाहता है कि हम 26 मिलियन हेक्टेयर जो डिग्रेडेड फॉरेस्ट है 2030 तक रिस्टोर करना चाहें तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंजेस यहाँ पर होने वाला है। साथ ही साथ आगे आपको कुछ कुछ चीज़ें ध्यान देने की ज़रूरत है, जैसे कि जागरूकता अभियान है, सोशल मीडिया एंड जो लोकल कम्युनिटी की भागीदारी इसमें बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है। इस आर्टिकल के माध्यम से हम चर्चा करने वाले हैं चाइना की इकोनॉमी आने वाले समय में किस प्रकार से आगे बढ़ेगी। तो चाइना जो है फोकस कर रहा है टेक्नोलॉजी फोकस्ड डेवलपमेंट के ऊपर ताकि इकोनॉमी को वो रिवाइव कर सके। देखिए आने वाले समय में चुनाव है चाइना में, अब जी जिनपिंग फिर से जीतना चाहते हैं, इसलिए अब वो तेज़ी से लग गए हैं कि कैसे ना कैसे करके, जैसे हर कोई नेता की वहाँ अपनी एक पहचान रहती है कि किसी ने वहाँ की इकोनॉमी को खोला है, किसी ने दूसरे डेवलपमेंट के काम किए हैं, ठीक इसी प्रकार से जी जिनपिंग भी जो है अपनी एक पहचान बनाना चाहते हैं। जैसे कि 1970 के दशक में देखें, चाइना ने ओपन किया था अपनी इकोनॉमी को फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए, प्राइवेट इंटरप्राइजेस के लिए। लगभग half century after the late leader Deng Xiaoping, जिन्होंने लॉन्च किया था चाइना की एसेंट को as a manufacturing power house. Deng Xiaoping की बात करी जा रही है, ठीक है, इनके लगभग हाफ सेंचुरी के बाद बात करें, चाइना एक पावर हाउस बन रहा है मैन्युफैक्चरिंग का। अब पार्टी डबल डाउन करना चाहती है प्रेसिडेंट जी जिनपिंग के ब्लूप्रिंट के हिसाब से टेक्नोलॉजी के मामले में। हम नेशनल सिक्योरिटी फोकस डेवलपमेंट लेकर के आएँगे, ऐसा जी जिनपिंग का कहना है। इकोनॉमिस्ट लोगों का कहना है कि अभी ये चीज़ बिल्कुल भी क्लियर नहीं हो पाई है if that we will fix the chronic problem dragging on economy. Economy down कैसे हो रही है अभी हम ये चीज़ को तैयार नहीं कर पाए हैं, including a weak job market, massive local government debt and a prolonged slump in property industry. किस किस प्रकार के अभी परिवर्तन हम देख रहे हैं, जैसे कि जो जॉब मार्केट है वो डाउन हो रहा है एंड जो लोकल गवर्नमेंट है कर्जे में ज़्यादा जा रही हैं, साथ ही साथ जो प्रॉपर्टी की इंडस्ट्री है उसमें भी हमको कहना चाहिए ढीलापन दिखाई दे रहा है।
अब प्रॉब्लम ज़्यादातर हमको डोमेस्टिक ही दिखाई दे रही है। तो जो वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी है, इसके पास एक इम्पैक्ट डालने की कैपेसिटी है अपने इसके बॉर्डर से अलग। इसके चलते चलते जो बिजनेस एक्टिविटी है, फाइनेंशियल मार्केट है, जॉब अपॉर्चुनिटी है, पूरी दुनिया में प्रभावित हो रही है। मंडे के दिन गवर्नमेंट ने रिपोर्टेड किया था जो इकोनॉमी की दर है वो किस हिसाब से बढ़ रही है, चार दशमलव सात परसेंट एनुअल पेस के हिसाब से लास्ट क्वार्टर की यदि हम बात करें, ठीक है। ये पहले पाँच दशमलव तीन परसेंट थी जनवरी मार्च के टाइम पीरियड में। अब चाइना के जो पीपल हैं ये लोग क्या काम कर रहे हैं, पैसे को पकड़ के रख रहे हैं, ठीक है। साथ ही साथ जॉब लॉसेस को लेकर के उनके मन में चिंताएँ हैं, सोशल सेफ्टी नेट से रिलेटेड चीज़ें हैं, कॉस्ट फॉर एजुकेशन है, इस प्रकार के रिस्क जो है बढ़ते जा रहे हैं। इकोनॉमिस्ट लोगों का कहना है कि जब तक कोई फंडामेंटल रिफॉर्म हम लेकर के नहीं आ जाते हैं जिसके माध्यम से अलाउ किया जाए वर्कर्स को कि आप रिटेन करिए और भी ज़्यादा नेशंस के वेल्थ को, consumer demand is likely to remain subdued. और इस मामले में कंज्यूमर की जो डिमांड है ना वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। 2012 में जी जिनपिंग सत्ता में आए थे, इन्होंने स्ट्रेंथन किया था पार्टी के कंट्रोल को बिजनेस के ऊपर, सोसाइटी के ऊपर, एंड लॉन्च किया था crackdown on corruption and promote किया था उनके विजन्स को चाइनीज स्टाइल में हाई क्वालिटी डेवलपमेंट रहेगा, हैवी इन्वेस्टमेंट किया जाएगा टेक्नोलॉजी एंड क्लीन एनर्जी में। अब एक चीज़ फोकस करी जा रही है मेड इन चाइना 2025, ठीक है। इसने फॉलो किया था मेड इन चाइना 2025 इनिशिएटिव को जो कि चालू हुआ था सन 2015 में। एंड वाह, इसका मतलब ये हो गया है कि हमको कंट्री को ट्रांसफॉर्म करना है। किस मामले में, हम टॉय के निर्माता बने, फर्नीचर हम बनाएंगे, अदर लेबर इंटेंसिव प्रोडक्ट बनाएंगे, टॉप प्रोड्यूसर बनेंगे हाईटेक गुड्स का। While China still lags the US in many critical areas, it has made huge stride in catching up. हालांकि देखा जाए चाइना यूएस से बहुत सारे क्षेत्रों में पीछे रहा है। इसके बाद हम जो है स्ट्रॉन्गर कंज्यूमर इकोनॉमी कैसे करके स्थापित कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ जो हम एक्सपोर्ट के ऊपर रिलायंस कर रहे हैं ना उसको कम करेंगे। Heavy investment on project that now are yielding lower and lower return. इन सब चीज़ों के चलते चलते लोअर एंड लोअर जो रिटर्न मिल रहा है, इससे सब गड़बड़ हो रहा है चाइना की इकोनॉमी में।